दोस्तों आज के इस दोर में कब कपल का तलाक हो जाए इसका कोई भी अंदाजा नहीं लगा सकता है हम आपको आज एक ऐसी ही मामले के बारे में बता रहे हैं जो गुजराद के एहंदाबाद से सामने आया है यहाँ पर तो एक शादी एक घंटे भी नहीं टिक पाई जी हाँ साथ पेरे लेने के तुरंद बाधी खाना खाने के दोरान लड़की वालों और लड़के वालों के बीच लड़ाई हो गई यह लड़ाई इतनी आगे बढ़ गई कि दोनों पक्ष एक दूसरे पर खाने के बरतन फैकने लगे और फिर तभी दुल्हा और दुल्हन को गुस्सा आया उन्होंने भी एक दूसरे पर बरतन फैकने स्टार्ट कर दिये फिर इस लड़ाई को खत्म करने के लिए शेत्रिय पुलिस को बुलाया गया लड़ाई खत्म होते ही लड़का लड़की ने तलाख ले लिया सुत्रों की माने ये लड़ाई बहुत ही छोटी सी बात पर शुरू हुई थी बहस धीरे धीरे लड़ाई में परिवर्तित हो गई और फिर दो दोनों ही परिवारों के बीच परतन फैकने का सिल्फिला शुरू हो गया जब पुलिस ने ये इस लड़ाई को शान करवाया तो कुछ ही मिंट में उस कपल का तलाख हो गया दोनों ही पक्षों ने अपने वकीलों को बुलाया और उसी वक्त तलाख करा दिया दुला दुलहन के बगयर घर चला गया और उसने सभी गिफ्ट लोटा दिये अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल रंग के बटन को दबा कर सब्सक्राइब जरूर कर ले और ताजी ताजी अपडेट्स पाने के लिए घंटे को जरूर दबाए और नुफत उठाए ऐसी ही दिल्चस्प वीडियोज का